आप सभी का बहुत बहुत सुवागत करती हूँ हमेशा की तरह मैं आगई हूँ आपके पार्टनर्स की कलेक्टिव लवल पे करेंट एनरजी और उनका नेक्स्ट आक्शन आपकी तरफ क्या होगा यह आज हम देखने की कोशिश करेंगे तो शुरू करते हैं गाईज लेगे प्रभू का नाम हरहर महादेव जै हुशिव शक्ति, जै हुराधिक्रिशन, जै मेरे भाई हमेशा की तरह सबसे पहले मैं मेजर अरकाना से लूंगी फाइफ कार्ड्स और क्लारिफाई करेंगे टैरो से सबसे पहले हम देखेंगे आपके परसन की करंट सिचुवेशन, फिर हम देखेंगे उनकी करंट फीलिंग्स क्या हो सकती हैं और उसके बाद हम देखेंगे इमिजियेट आक्शन आपकी तरफ क्या हो सकता है तो अपने परसन को इमाजिन कर लीजे जिसको भी सोचकर आप ये रीडिंग्स देख रहे हैं उस व्यक्ति को इमाजिन कीजे, उनका नाम लीजे प्लीज गाइड कर एंजल्स, मेरे व्यूवर्स के सबकॉंशेस माइंड में इस वक्त जो भी परसन है, उस परसन की एनरजी, किस एनरजी में हैं आपके परसन, we have the hermit with high priestess थ्री मोर कार्ड्स, hanged man, जय प्रभू प्रभू, we have the lovers, वाह, जय वी फूल, death के बाद the fool साथ में आया है, दो कार्ड हैं तो ये दो में नहीं लोंगी ठीक है, bottom of the deck we have the chariot so guys, यहाँ पर माशक्ती की एनरजी है, high priestess की एनरजी और यहाँ पर we have death and fool together bottom of the deck is the chariot energy कुछ ऐसी है आपके person की आज के दिन में, जैसे की बहुत लोगों ने इनको बढ़काया है एक दो लोगों ने नहीं, काफी लोग ऐसे हैं जो इनको बढ़काने का काम कर रहे हैं लगातार इनका कान भरने का काम कर रहे हैं इनके path से इनको हटाने की कोशिश की जा रही है और इसी कारण से यह overthinking की vibration में हैं इनको ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ गलत तो नहीं कर रहा लोग मुझे ऐसा क्यों बोल रहे हैं अगर for example, जैसे हमारी एक basic tendency होती है कि अगर हम कोई बहुत बड़ा अपने life का decision लेने वाले होते हैं तो हम अपने आप में तो सोचते ही हैं बट हम अपने closer one से भी directly या indirectly confirm करते हैं अपने नाम से न भी करें तो किसी और के नाम से confirm करते हैं कि ऐसा है तो उसको कैसा करना चाहिए और जो reply आता है वो हम अपने आप पर लागू करके देखते हैं कि कहीं हम कोई गलत step तो नहीं लेने जा रहे तो सामने वाला अगर भड़का दे सामने वाला अगर ऐसा कह दे कुछ जो कि इनने जो सोचा हुआ है इनोंने जो plan किया हुआ है उसके opposite है suppose कि इनोंने plan किया कि हमने शादी कर लेनी है शादी करने के बाद तो family मानी जाती है ठीक है कुछ time लगता है बड़ situation ठीक हो जाती बड़ सामने इन्होंने किसी दोस्ट से share किया या अपने छोटे या बड़े भाई से share किया और उन्होंने कुछ ऐसा बोल दिया जिसके बाद इनकी सारी जो भी planning है वो धरी की धरी रह गई अब इनको ऐसा लगता है कि यार मैंन जाने की कोशिश कर रहा है और इन्हें ऐसी भी guidance मिल रही है कि यह जिस path पर है वो wrong है उस path को तुरंत इनको खतम करना चाहिए और दूसरे direction में जाना चाहिए तो यह energy है समझ रहे हैं यहाँ पर आपके person के bus में है अमने ने लेना क्योंकि इन्होंने जिससे जिससे भी guidance ली है उन्होंने कुछ ऐसा बोला है जो कि आप दोनों के रिष्टे के लिए सही नहीं है ठीक है साइन की बात करूँ तो we have Pisces, Virgo, Cancer, Scorpio ठीक है यह energies हैं यहाँ पर मतलब की आपके person का यह sun sign हो सकता है या moon sign हो सकता है या ascendant हो सकता है ठीक है Please guide कर angels high priestess का card क्या बताना चाहता है The chariot with the tower मैंने अभी आप से क्या कहा coin को manipulate कर रहा है कि इन्होंने जो निर्ने लिया है वो गलत है और तुरंत इनको उस निर्ने से हट जाना चाहिए यही कहा मैंने क्योंकि energy यही है और यहाँ पर है the chariot with the tower मतलब इन्होंने जो decision लिया है वो गलत है ऐसा इनको बढ़काया गया है तो high priestess यहाँ पर कोई हो सकता है उनके दोस्त हो सकते है उनका कोई अपना हो सकता है जो ज़वात दोस्तों की energy है क्योंकि अंसान देखे अपने घ़रोलों से share करने में डरता है उसको ऐसा लगता है क silicone को बह Häni ने ममी को बता दिया यह मैने भाइ को बता है भाई ने ममी को बता दिया और दोस्त क्या है उनसे आप कुछ भी share कर सकते हो वो पक्के होते हैं, मतलब वो आपको, आपकी बातों को इधर-उधर नहीं करेंगे, तो यहाँ पर जाधतर दोस्तों की एनरजी है, बिकोज साथ में we have six of cups, अब आपके person planning की एनरजी में है कि भाईया मैंने गलत decision तो नहीं ले लिया, ठीक, अगर इन्होंने आपकी तरफ आ हैं कि मैं क्या करूँ, क्या सोच रहें, अब यह सोच रहें कि मैंने निर्ने तो ले लिया, कि मुझे जो भी पाना है, वो पाना है, ठीक है, बट अब मैं क्या करूँ, मैं move on कर लूँ, या इस रिष्टे पर टिका रहूँ, यह वाली vibes है, समझ रहें, आपके person confused हैं, आत्म मन्थन की energy है कि यार मैं इसके बिना रहतो सकता नहीं क्योंकि मैं प्यार बहुत करता हूँ और मैं इसके साथ ही सपने देखता हूँ आगे बढ़ने के तो अब मैं क्या करूँ इधर से पीछे हड जाओं या जो हो भी हो देखा जाएगा ये वाली vibes है तो आपके person बहुत सोच विचार में है hanged man का card क्यों आया है आपके person ऐसा सोच रहे हैं कि काश की सब चीजें माबाप की मर्जी से हो जाए काश कोई भी decision ये लें उसमें सब की रजामंदी हो जाए सब लोग मान जाए चीजें balance हो जाए ताकि इनके ओपर ये pressure न रहे कि किसी एक को ही choose करना है एक को end करना है तो ये judgment लेना चाह रहे हैं कर्मा की energy है तो ये बहुत जादा overthink कर रहे हैं कि क्या सही है क्या गलत है क्या खतम करें कहां किस के साथ आगे बढ़ें death का card क्यूं है क्या खतम करना चाह रहे हैं इन्हे hope है कि आप दोनों के बीच में जो भी mental conflicts हैं जो भी other situations है या तो वो मान जाएं या तो वहाँ पे एक बड़ा change आने वाला है because death यहाँ पर obstacles and challenges and five of pentacles की energy means ये detachment की energy में है ये obstacles को खतम करना चाहते हैं ये अपने mental conflict से बाहर निकलना चाहते हैं stress से बाहर निकलना चाहते हैं क्योंकि इनको 24 गंटे ये चीज़ें गूम रही हैं इनके mind में और ये hopeful हैं कि शायद चीज़ें आगे चल के ठीक हो जाएंगी ऐसा कुछ नहीं होगा जैसा इनको बढ़काया जा रहा है the fool का card क्यों आया है क्या ये नई शुरुवात मेरे viewers जो ये reading देख रहे हैं उनके साथ करने वाले हैं एक card और आया गाइस यहाँ पर देखिए बहुत सारे viewers हैं जिनकी life में other other situations यहाँ तीन female energy है कुछ लोगों के life में तो उनके person की mother हो सकती है because moon represents mother and mother-in-law तो आप married हैं तो उसे साब से देखिए unmarried हैं तो उसे साब से देखिए कुछ लोगों के life में तो पैसा, status, image, standard यह चीज़ें बीच में आ रही हैं और कुछ लोगों के life में age difference या किसी का किसी तरीके का past है for example आपका person single है आप married आप divorce हो या विडो हो और आपका person single है या आप दोनों में age difference है या वो आपसे छोटी है या आप उनसे छोटी है कुछ इस तरह की vibes है या आपका किसी तरह का past है कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनकी love life में ये भी problems होती है तो जो भी आपकी issues है आपके person इन सारे issues से बाहर निकलना चारह है carefree होकर और ये आपकी तरफ आना चारह है means इनको कोई भी manipulate कर दे बट ये action आपकी तरफ ही लेना चारह है आपके favor में लेना चारह है chariot क्यों आया है angels यहाँ पर एक अच्छी vibe ये है कि ये सुनेंगे सब की बट करेंगे अपने मन की ये सब की सुन रहे है tension भी आ रही है इनको लेकिन ये करेंगे वही जो जिसमें इनकी happiness जुड़ी होगी बहुत सोथ समझ कर planning के साथ और ये new beginning की vibes है means की इतना heavy energy जहलने के बाद इनका जो निर्ने होगा वो आपके favor में होगा ये vibes नजर आ रही है ज़ादतर लोगों की energy में ठीक है तो ये energy है guys अभी इस वक्त आपके person की current situation आज के दिन में timeless reading है जबी भी आपके सामने आएगी जैह माशक्ती जबी भी आपके सामने आएगी आपके person की energy से resonate करेगी देखते हैं अभी इस वक्त current feelings क्या है आपके person के subconscious mind में क्या है आपको लेकर please guide करें angels current feelings सबसे पहले तो attachment बहुत ज़ादा है आपसे इनको ऐसा लग रहा है कि कई बार ऐसा भी होता है कि आपका person आपसे प्यार तो करता है बट इनके life में और भी options रहते हैं मतलब कोई propose करना चाह रहा है या कोई इनको इनकी तरफ आकरशित है या इनके life में और भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी तरफ जो इनकी तरफ आकरशित है इनसान कई बार compare करता है कि इसकी energy कैसी है और मेरे person की कैसी है ये इस matter में कैसे deal करने की कोशिश कर रहा या कर रही है और मेरा person ऐसे situation में कैसे deal करता है अगर आपकी energy उनकी energy पर भारी पड़ती है तो ये हमेशा comparison वाली energy में होते है और इनको ऐसा लगता है कि मैंने जो पसंद किया है वो best है और ये एक normal process है ये कोई मतलब ऐसा नहीं है कि ये बहुत गलत बात है ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि जिसके साथ life गुजारनी है उसके बारे में इनसान 5 बारे एक तो कपड़ा भी इनसान खरीदता है तो definitely वो उसको check करेगा हर तरीके से अपने बुरे वक्त में भी check करेगा अच्छे वक्त में भी check करेगा तो यहां पर ये बहुत ज़ादा आप पर research already कर चुके हैं और इसलिए बहुत ज़ादा attached हैं आपसे ये वाली vibes हैं इनके subconscious level पे आपकी energy बहुत ज़ादा strong है subconscious mind में 24 गंटे जैसे आपके बारे में सोचते रहे ना इन ऐसा लगता है कि आपके ही dreams इन्हें आते हैं हमेशा आपके बारे में सोचते रहते हैं हवाओं में उड़ते हैं आपके बारे में सोचके जैसे अपनी ही आलग दुनिया में illusions में, imagination में कि आप साथ होंगे तो कैसा रहेगा आपके साथ बिताय हुए जो time है वो कितने बहतरीन है आपसे बाते करने में इनको कितनी happiness मिलती है तो एक magician की energy है पूरी तरह से daydreaming की energy है six of cups की energy है बहुत जादा ये आप पर trust करते हैं बहुत जादा ये आप पर surrender है एक तरह से इनको ऐसा लगता है कि आपसे attachment भी बहुत जादा है ये आपके बारे में सोचते भी बहुत जादा है प्लस आप इनके subconscious level को effect करते हो अगर आपसे दूर होते हैं इनकी life, इनकी soul इनसे दूर जा रही है तो इस तरह की feelings हैं आपके लिए ये बाहर से कई बार आपको बहुत जादा दिखाने की कोशिश करते हैं अपने emotions को control करके कि ये rude है, सक्त है और ये आपके बिना भी रह सकते हैं बड़ actually में ये हालत होती है इनकी, ये बहुत जादा अकेला feel करते हैं, जब आपसे दूर होते हैं, और ये incomplete feel करते हैं जैसे आप कोई puzzle बनाओ और उसमें अगर एक puzzle भी ना हो तो आप कैसा feel करते हो आप कैसा लगता है, यार ये तो अधूरा है ये तो complete ही नहीं होगा जब तक आप इनकी life में fit नहीं हो जाते, ये incomplete है ऐसा इनको feel होता है तो ये सबर बना कर रखे हुए हैं patience बना कर रखे हुए हैं कई बार ये silent zone में भी रहते हैं आपसे hide करते हैं, अपने emotions अपनी feelings, लेकिन ये 24 by 7 आपके बारे में सोचते हैं और जैसे ही आपकी life में आते हैं इनको वो खुशी मिलती है जो इनको और किसी काम में नहीं मिलती इसलिए ये चाहे जितने भी लोगों का सुन ले, लेकिन करेंगे वही जो इनके दिल को इनके मन को सुकुन दे इस तरह की vibes है आपके person की current feelings में लेट्स चेक immediately क्या action आपकी तरफ हो सकता है किस तरीके का action आप expect कर सकते हैं आपके person की तरफ से प्लीज गाइड कर एंजल immediate action मेरे viewers की तरफ क्या होने वाला है या क्या हो सकता है कहां कहां बारिश और thunderstorm आये भाई बताना क्योंकि मुझे बहुत सारे messages आ रहे हैं whatsapp पे की ma'am आपने कहा था last unexpected में जो इस हफते में मैंने करी थी की thunderstorm की energy है और कहां तो ओले पड़ गए कहां पे हर्याना में पड़े हैं शायद बहट सारे लोग हर्याना के जो मेरे viewers है मेरे बनारस में खुद बहुत पड़े हैं तो मैं बाकी का क्या वोलो मेरे बनारस में खुद बहुत जादा तूफानी बारिश हुई है तो जो बनारसी हैं जरूर बताएगा comment में, इसके अलावा कहां कहां पड़े, unexpected में जरूर बताना, मैं पढ़ूंगे सबके comments, किसके यहां तुफान आए भाई, Emotional Loss, पहला card, then we have again number 5, Financial and Material Changes, then we have number 222, Triple 2, Movement, Choices and Decision with Mental Conflict and Intuition, and last we have Hanged Man, Sacrifice, तो यहां पर we have double 5, double, triple 2 and number 3, तो most probably मैं बोल सकती हूं कि आने वाले 50 hours के अंदर की एनरजी है, और 50 hours के अंदर, 50 hours means near approximately 2 days, तो 50 hours के अंदर की एनरजी है, और यहां पर इन 50 घंटों के अंदर, बहुत सारे viewers ऐसे हैं, जिनके person दोविधा में होंगे, बहुत जाजा stress होगा, दिल पर बोज होगा, यह financially या personally कही न कहीं से trigger हुए है, किसी न किसी ने, जैसा हमने कहा कि इनको किसी ने भढ़काया है, या इनको किसी ने मार्ग से भढ़काने की कोशिश की है, अब यह overthinking की vibration में करेंगे तो यह वह अपने मन की, अपने intuition की सुनकर करेंगे, अगर intuition यह बोलता है, कि हाँ तुम सही हो, तुम्हें अपने प्यार को चुनना चाहिए, तो यह चुनेंगे, अगर इनका intuition ऐसा बोलता है, कि नहीं भाई, तुमको तो वही करना है, जो सब लोग कह रहे हैं, तो यह उसकी सुनेंगे, बट cards में collectively जो आया, वो मैंने आपको बता दिया, अब यहाँ पर जो 50 hours के अंदर की energy है, उसमें juggling नजर आ रही है, confusion नजर आ रहा है, इनसान देखिये चाहिए, कितना भी दिर्ण निश्चे ही हो, बट अगर 2-4 लोग उसको भढ़का देना, तो उसका निश्चे थोड़ खराब है, इस रास्ते से मत जाओ, भले वो रास्ता सही हो, बट आपका जो मन है, वो डोल जाता है, कि अरे कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझे कोई confusion हो गया हो, यह रास्ता सही है या नहीं है, तो वैसे ही, आप कितने भी right path पर हो, कई बार कुछ negative attacks होते हैं, कुछ negative लोग होते ह जो भड़काने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ पर आपके person confused हो गया है, इनके पास बहुत सारे doors हैं, वो इनको सही रास्ता समझ में नहीं आ रहा, कि यार यह किस तरफ जाए, यहाँ पर जाएं, कि यहाँ पर जाएं, कि यहाँ पर जाएं, कि इसको चुने, यहाँ पर कौ इस mental conflict से बाहर निकालेगी, आपके person फिलहाल hangman की energy में रहने वाले हैं, दो दिन, 50 hours तक, emotional loss की भी energy है, क्या-क्या छुटेगा, अब for example, कोई लड़का है, ठीक है, जिसने love marriage की ठान ली, अब उसको यह पता है, कि यहाँ मेरी property गई, मेरा घर गया, मेरे पिता जी या माता ज जो करना है करो, हमने पैदा किया, बढ़ा किया, पढ़ाया, लिखाया, पाला, पोसा, सब कर दिया, हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी, तुम्हारी जिम्मेदारी निभाने का time था, तुम पीछे हट रहे हो, तुम्हारी मर्जी, क्योंकि यह सधे-सधाय dialogues होते हैं, जो सब लोग सुनता है, तो यह जो चीजे हैं, इनको यह भी trigger करेगा, कि यार मेरा तो सब को छूट रहा है, ठीक है, कई लोगों को emotional पैसों का कोई tension नहीं, चलो हम independent है, हम खुद का कमाते हैं, हमें वो tension नहीं है, हमें वो property का लालच नहीं है, हमें अपना प्यार चाहिए, अब उनके लिए दिल से, भही मेरी ममी, मेरे पापा, मेरे family, मेरे भाई, मेरे बहन, कैसे करें love marriage, तो ये भी चीजे होती है, बहुत ज़्यादा stress होता है, प्यार इतना असान नहीं है पाना, बहुत मुश्किल है, जिसने achieve कर लिया, उससे पूछो, ठीक है, और बहुत सारे obstacles को पार करके marriage तक पहुँचता है, कोई भी love relationship, तो यहाँ पर जो energy है, वो ये एक तरह से testing period है, पूरी तरीके से आप कह सकते हैं, और ये testing period कब तक चलेगा, 8-8 portal तक चलेगा, 8-8 portal, Leo का portal होता है, strength का portal होता है, तावर तोड action होते हैं, उस portal के बाद, आप कभी भी मेरी readings पूर्टल के बाद के जो comments होंगे न, भरे पड़े रहते हैं union से, commitment से, और 8-8 portal से 12-12 portal तक ये सिलसिला कायम रहता है, फिर उसके बाद चीज़े low होने लगती है, काफी नए लोग भी आते हैं, नए-ने relationships भी आते हैं, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं, यहाँ पर जो vibes है, फिलहाल 50 hours की काफी heavy है, तो अगर आप अपने person से कोई सवाल, जवाब, कोई तरक, कोई decision लेने के लिए force करने वाले हैं, फिलहाल patience रखिएगा, क्योंकि पताचला आपने एक question किया, उन्होंने block कर दिया, जाओ ते लेने, मेरे पास जवाब देने के लिए कुछ है ही नहीं तो मैं दूँगा क्या, ये वाली vibes है, अभी बचना, कोई भी सवाल, जवाब करने से, देखते हैं आज के दिन में, इंजल्स आपको क्या message देना चाहते हैं, इंजल्स की तरफ से क्या messages हैं, astrology series देख रहे हैं कि नहीं आप लोग, astrology series में, केतु का वीडियो आज लास्ट पढ़ जाएगा, केतु in 12th house, उसके बाद ऐसी सभी planets के वीडियो आएंगे, लेकिन बीच बीच में मैं कुछ important वीडियो दूँगे आप लोगों को, जैसे past life connection, love marriage, arrange marriage and so on, बहुत सारी चीज़े हैं, बहुत सारे interesting वीडियो तो इसके लिए आपको अपना date of birth, time of birth, place of birth पता होना चाहिए, अगर पता है, तो आप astrology series में जाके astrology basics जान लीजे, ताकि जब मैं वो वीडियो बताऊं, तो आप अपने birth chart को open रखें अपने सामने, और जो जो चीज़े मै बताऊं, वो आप देख पाएं, कि कहां पर क्या चीज़ें कैसी हो सकती हैं, कई लोग career के बारे में भी पूछते हैं, तो career की reading में बीच-बीच में इस channel पर डालती रहती हूं, लेकिन ये क्योंकि career क्या चीज़े वो आप collective में नहीं देख सकते, career जो है, वो आपका पूरा base है, तो base के लिए आपको खुद को पताऊना चाहिए, तो इसके लिए मैं astrology के recording बताऊंगी, ताकि आप अपने base के recording, कि आपका क्या लगन बनता है, उसके recording किस तरह की energy आपके लिए suitable है, किस तरीके के profiles आपके लिए suitable है, तो वो सब astrology series में आपको ये one by one मिलने वाली है, तो base clear होगा, तो आप सब समझ पाएंगे, वरना उस time आप comment में पोचेंगे, शायद मैं सब को personally न बता पाऊंगे, तो इसलिए पहली बता रहे हूँ, ताकि जब वो videos post हो, तो आप उसको देख सकें, और अपने bird chart से resonate कर सकें, ठीक है, चलो, प्लीज गाइड करें इंजल्स, मेरे viewers के लिए क्या messages है, आज के दिन में, क्या messages है, क्या guidance है, एक जैसे card आते हैं, जब ही मैं shuffle करते हूँ, पता नहीं कैसी एक जैसे card आते हैं, जब कि साब अलग हैं, देखो, ये दोनों भी देखो, एक जैसे हैं, इसको separate कर देते हैं, दे ये दोनों भी एक जैसे हैं, देखो, ये दोनों भी एक जैसे हैं, कई बार एक जैसे ही card आ जाते हैं, लेकिन बड़े अच्छा लगता है, एक जैसे देख कर, ते प्यारे लग रहे हैं, vibrant colors बहुत खुबसूरत लगते हैं मुझे, again we have got the same, थोड़ा सा different है, and we have got the same again, ठीक है, तो सबसे पहला message यहाँ पर है, you leave your unique stamp of love on everything you do, यहाँ पर बहुत जादा लोग ऐसे हैं, जो कोई भी कारे करे, उस पर अपनी एक छाप छोड़ देते हैं, और अगर आपने किसी से प्यार किया है, तो उससे ऐसा किया है, कि वो किसी और से वैसा प्यार पा धून लो जाके दिया लेके कहीं तुमको नहीं मिलने वाला, इतना confidence है आपको, तो इस तरह की energy है यहाँ पर, और angels कह रहे हैं कि अगर आपनी इस तरीके का प्यार किया है, जिसमें आप loyal है, dedicated है, kind है, आपने unconditionally प्यार किया है, without any expectation, without any selfish motive, तो आपके जैसा प्यार उनको जाता है, आपको छोडता है, आपको hurt करता है, तो यह उसका loss है, आपका loss नहीं है, आपने क्या खोया, कुछ नहीं खोया, खोया तो उसने एक बहुत बड़ा हीरा खो दिया, जो life में उसको कहीं मिलने वाला नहीं है, तो यह energy है यहाँ पर, तो अगर कोई ऐसे व्यक्ति को छोड़ कर जाता है, या छोड़ कर जाती है, तो आप अपने आपको मत कोसा कीजे, कि मेरे साथ धोका हुआ, नहीं नहीं, उसने खोया, उसका loss है, ठीक है, second message यहाँ पर है, you are developing the skill to distinguish love from fear and truth from illusion, बहुत सारे लोग हैं, जिनने love में और डर में difference करने नहीं आता, और truth में और illusion म difference करने नहीं आता, illusion क्या है, माया, मोह, आपने एक अपना imagination बनाया, imaginary दुनिया बनाई, create की, और वो illusion था, वो reality था ही नहीं, और वो जब break हुआ, सच के आगे, तब आपको सच नजर आने लगा, ओ, मैंने तो जो illusion create किया, वो तो कुछ था ही नहीं, ठीक है, तो truth में और illusion में differentiate करने आना चाहिए, दूसरी चीज, प्यार और डर, अगर आप किसी से प्यार करते हो, तो पूरी दुनिया एक साइड आ जाए, आपने प्यार के साथ खड़े होते हो, ये होता है प्यार, चाहिए, आप प्यार को छोड़ कर भाग नहीं जाते हो, नहीं, मेरे पपा, मेरी म मेरा भाईया, मेरी भावी, नहीं, आपको लव में और फियर में differentiate करने आना चाहिए, अगर किसी ने आपसे प्यार किया, किसी ने आपको वादे दिये, किसी ने आपको बहुत सारे commitments दिये, और बाद में वो डर के भाग गया, तो वो आपको तुरंत उसका साथ छोड़ दे स्टैंड लेगा या नहीं लेगा, कल को शादी कर भी लिया, मा ने कुछ बोला पताचला उसने डर के मारे मा का साथ दे दिया, फिर आपको लगेगा अरे तो मम्मा बॉय है, या फिर अगर उसने डर के वज़े कुछ अगल बगल के relatives ने कुछ कह दिया, बुआ ने कुछ कह दिया, दादी ने कुछ कह दिया, पताचला आप तो दिन बर डाटी खाते रह जाओगे, तो प्यार में एक दूसरे के लिए वो respect होनी चाहिए, एक दूसरे के लिए caring होनी चाहिए, कि हाँ भई आपके भरोसे कोई आया है, तो यहाँ पर fear या love किसी एकी की जगह हो सकती है एक प्यार में दोनों की जगह होई नहीं सकती, या तो प्यार या तो डर, ठीक है, या तो truth या तो illusion, अगर illusion है तो break हो गा ही, आज नहीं तो कल, कल नहीं दस साल बाद, बट होगा, कई लोग बोलते हैं कि माम हमने love marriage कर ली, और love marriage करने के बाद वो व्यक्ति मुझे छोड़ कर चला गया, उस व्यक्ति को कैसा प्यार था कि वो छोड़ कर चला गया, कई लोग मुझे बोलते हैं कि माम हमने love marriage की, हम साथ रहते थे और अचानक से वो अपनी family में चला गया और उसने arrange marriage कर ली, अब आप सोचिए, एक लड़की जो अपना घर बार छोड़ कर किसी के भर उसे चली गई, उसको छोड़ कर, rented house में, और चले गए, और शादी भी कर लिया, अपने parents की मर्जी से, और उसे न कोई डर है, न कोई खौफ है, क्या होगा, कुछ नहीं, ये जो चीजे हैं, ये आजकल बहुत common हो गई हैं, बहुत सारे लोग परिशान हैं, बहुत सारी readings मे बंधन में हो, आप कैसे बंधन में बंध जा रहे हैं, और इतनी जल्दी क्या है किसी बंधन में बंधने की, रिष्टा हुआ नहीं, दो-तीन साल हुए नहीं, एक दूसरे को जानते नहीं, एक दूसरे की family से कभी मिले नहीं, और इतनी bonding अच्छी हो गई, कि family को बताने की बिजुरत नहीं है, और family को बिना बताए, आप रिष्टे में हो, और एक time पर वो आपको धोका दे कर चला जा रहे हैं, तो इसमें गल्ती किस की है, दोनों की है, जब आपने commitment दी, वादे किये, तो आपको family से भी मिलना चाहिए न, आप close हो रहे हो, ठीक है, आप close भी हो र प्यार करते हैं, प्यार करते हैं, फिर प्यार कहां चला जाता है, तो ये चीज़े बहुत illusions हैं, ये illusions का ही पार्ट है, तो कभी भी ऐसे रिष्टे में हर बड़ी में मत जाएगा, हाँ बहुत अच्छा लड़का मिल गया, तो बस पढ़ा पढ़ा बाद में पता चला commitment मिली ही नहीं, तो ये चीज़ों को आपको बहुत ध्यान देना है, especially आज की generations में ये बहुत बड़ी problem है, बहुत common problem है, then we have next message, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जो बहुत kind होते हैं, बहुत loving होते हैं, बहुत caring होते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि मैंने तो खुले दिल से प्यार किया मैंने तो सच्चे दिल से प्यार किया, मैंने तो उसे अपना तन्मन, धन सब एक तरह से dedicate किया, सामने वाले ने नहीं किया, तो उसको कर्मा मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो dear यहाँ पर अगर आपने unconditionally किया, तो आप न उसका अच्छा मनाईए न बुरा मनाईए, ठीक है, अगर आपने unconditionally किया, भगवान देखेगा, भगवान फिर वो भी देखेगा कि आपका क्या कर्मा associated था, कहीं ऐसा तो नहीं कि पाश लाइफ में आपने उसके साथ कुछ ऐसे चीज़े किये थे, जिसके बदले इस लाइफ में उसने आपको धोका दिया, क्योंकि हर चीज ज तो उसको भुकतान करना ही पड़ेगा, उसको उसके बच्चों को भी करना पड़ेगा, क्योंकि गलत कारे का फल जादा तर बच्चों पर पड़ता है, भगवान भी बहुत शाणे होते हैं, भगवान यह नहीं कहते हैं कि आपने गलत काम किया तो आप ही को दंड दे दे, बगवान गलत कारे का दंड उसको देते हैं जिससे वो सबसे ज़ादा attached होता है, और इंसान किससे सबसे ज़ादा प्यार करता है, कि भाया सब बेच देंगे वह भाद बच्चा सस्वस्त रहे मस्त रहे, तो इंसान की जो सबसे प्यारी चीज होती है न, उस पे फिर कर्मा अटैक करता है Then we have past बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो प्यार को बहुत powerful मानते हैं प्यार वैसे भी love is the highest vibration पूरे universe में love carries the highest vibration love के अंदर इतनी ताकत होती है जो आपको बदल देती है आपको transform करने का दम रखती है इनसान कितना भी attitude वाला हो कितना भी rude हो कितना भी जिद्धी सुभाव का हो लेकिन जब उसे प्यार हो जाता है वो सामने वाले के लिए आप देखोगे बड़े-बड़े महान लोग जो की किसी से नहीं डरते दादा टाइप के बड़ वो जिस से प्यार करते हैं उनको उंगली पर न जाती तो ऐसी जो चीजे है transform कर देता है इनसान को प्यार बदल देता है तो काफी लोग ऐसे हैं जिनकी situation अठकी हुई है जिनकी situation stagnant है चीजें बदल ही नहीं रही है बड़ आपको विश्वास है आपके दिल में ये energy है कि नहीं मेरा तो उसके साथ कोई नो कोई past life bond है और चीजें आज जो हैं जरूरी नहीं कि आगे भी वैसी रहेंगी एक ना एक दिन ये चीजें बदलेंगी तो अगर आपको ये विश्वास है और आप इस विश्वास से टिके हुए हो तो आपको इस energy में रहना जरूर है बट dependent नहीं रहना है कल को ये नहीं होना चाहिए कि आपने अपने मन में ये thought create किया कि हमारा bond बहुत strong है हमारा past life connection है और ये चीजें आगे चलके बदलेंगी लेकिन अगर वो नहीं बदली तो आप सामने आले पर bill फाड़ दो और नहीं तुमने ऐसा किया तुमने वैसा किया no because ये illusions आपने create किये ये सारी चीजें आपकी दिमाग की उपज है तो आप इसका bill किसी और पर नहीं फाड़ सकते angels कह रहे हैं कि आपके अंदर अगर love है तो that should be unconditional अगर आप किसी से प्यार कर रहे हैं और आप उससे expect कर रहे हैं तो that is a legal contract और आप कह सकते इसको contract because आपने उनको प्यार किया बदले में आपको चाहिए marriage की commitment तो ऐसे situation में आप अगर logic use कर रहे हैं आप हर चीज में logic use कीजे practical रहे है जब practically आप सोच रहे हैं तो practically रहे है हर चीज के पीछे कारण आप अगर उनसे प्यार कर रहे हैं और आपको motive है कि आगे चलके हमें एक होना है हमें शादी करनी है तो आप उनकी family से भी मिली उनको force करिए कि अपनी family से मिलवा हो अगर तुम मुझे I love you बोल सकते हो तो तुम अपनी family में बोल सकते हो कि हाँ मैं इस से प्यार करता हो या करते हो सारी चीजे hidden और उसके बाद back out तो ये चीजे जो हैं आजकल बहुत common है इस से आपको बचना है चाहे male हो या female हो next बहुत सारे ऐसे male होते हैं जो even literally मैं कह रही हूँ रोते हैं personal reading में उनका audio सुनके आँखों में आसू आ जाते हैं इतना जादा dedicated होते हैं इतना जादा loyal होते हैं इतना जादा प्यार करते हैं लेकिन सामने वाले को कदर नहीं है सामने वाले को value नहीं है बगवान पदा नहीं कौन सा दिल दे कर भेजते हैं ठीक है तो ये चीज़े हैं लेकिन हैं तो as a guide मेरा फर्ज है guide करना ताकि लोगों का दिल न तूटे लोग मजबूत रहे और लोग co-dependent न रहे ठीक है then we have elevation you are making the conscious decision to raise your vibration of love आप जब सच्चे प्यार में होते हैं तो सच्चे प्यार पे मैंने एक वीडियो बनाई हुई है अगर आपने नहीं देखी है तो playlist में होगी इसी channel के ठीक है जरूर देखिएगा जब आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो वो प्यार में आपकी vibration raise होती है आप elevate होते हैं आप grow करते हैं आप expand करते हैं चीजों को आपका expression बढ़ता है आपकी wisdom बढ़ती है आपकी knowledge बढ़ती है आप तरक्की पाते हैं आपका name, fame, recognition आपकी vibration highest होती है peak पर होती है आपका confidence level boost होता है तो अगर कोई ऐसा रिष्टा आपके life में आता है जो आपको इतना vibrant बनाता है so always show gratitude to him or her भले वो रिष्टे में शादी, commitment है, नहीं है doesn't matter but at least उसकी life में आने से आपकी life में जो growth होई उसका श्रे उस बंदे को जाता है उस बंदे के साथ कोई नो कोई आपका ऐसा past life connection है pending karma है जो उसने fulfill किया ठीक है इसलिए karmix को teachers कहा जाता है karmix को teacher इसलिए कहा जाता है क्योंकि karmix आपको life lessons देते है in a positive way और in a negative way ठीक है तो जो positive way में life lessons देते हैं उनको हम कह देते हैं कि हमारा soulmate है हमारा इसके साथ कोई नो कोई divine bond है जिसने मेरी life में आके मुझे इतना growth दे दिया इतना wisdom दिया इतना knowledge दिया और कुछ relations ऐसे होते हैं जिनके life में आते time आप बहुत balanced होते हो आप बहुत अच्छे phase में होते हो बर जैसे ही आप उस रिष्टे में इंटर करते हो वो रिष्टे में कुछ time के बाद कुछ time तो आपकी vibration raise होती है क्योंकि love की energy ही है raise करना लेकिन उसके बाद अगर वो toxic person है तो वो आपको सक करने लगता है आपको आपकी energy को drain करने लगता है फिर आपकी energy low होते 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 एक time ऐसा आते है जब आप अपने lowest पर आ जाते हो आपका ऐसा लगता है ना आप job कर पा रहे हो ना business कर पा रहे हो ना पढ़ पा रहे हो ना कोई exam clear कर पा रहे हो आपकी energy ही ही नहीं आपका money नहीं लग रही है आप रो रही हो बिलक रही हो health खराब पीछे जा रहे हो, तुरंत कान पकड़ लो या राम राम जाओ अपने रास्ते, मुझे चाहिए ही नहीं, तलवा चाट लो मैं तुमसे बात नहीं करूँगा या नहीं करूँगे, यह वाली वाइबरेशन, अपने औरा को पारफुल बनाएए, सबसे इंपोर्टन्ट है, ठी ठीक है, never attach too much, especially जब तक आपको एक solid commitment नहीं मिलती, ठीक है, then we have spontaneity, you have, you move beyond the constraints of the mind and freely and lovingly embrace new situation, yes exactly, जो अभी मैंने कहा वही exactly same चीज है, आपको हमेशा ready होना चाहिए अपने life में एक new situation के लिए, प्यार से, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने किसी रिष्टे में इतना time दि बट वो रिष्टा आपको एक fruitful result नहीं दे रहा, तो आपको उससे निकलने में भी फिर उतना समय लगता है, कई लोग निकली नहीं पाते, कई लोग उसको नई situation को embrace ही नहीं कर पाते, accept ही नहीं कर पाते, उन्हें लगता है, नहीं नहीं मैंने तो दिल दे दिया उसको, अरे उसने आपको खाना नहीं दिया, पानी नहीं दिया, आपको respect नहीं दिया, दरवाजे पर खड़ा खड़ा वापस कर दिया, तो आप किता भी उसको दिल दे दो, क्या फैदा, जब तक respect नहीं है, care नहीं है, कोई relation का कोई फायदा नहीं है, loyalty नहीं है, dedication नहीं है, तो आपने जिसको दिल दिया, वो उसकी value किया या नहीं किया, अगर नहीं किया, तो आप thank you बोलिये भगवान को, show gratitude, बगवान आपने मुझे बचा लिया, भले इतना time waste हुआ, बट आपने मुझे बचा लिया, मुझे ऐसे गड़े में गिरने से बचा लिया, जहाँ पर मैं गिरने व हो गई, और मुझे अब भगवान पर भरोसा नहीं है, आज से पांच साल, दस साल बाद जबाव अपने life में grow करोगे, खुश रहोगे, और जो व्यक्ति आपके लिए stand नहीं लिया, उसको देखोगे, तो आप अपने आपको ही भगवान के सामने जुकाओगे, और कोओगे कि हाँ भगवान आपने मुझे सही रास्ता दिया, बट हाँ अभी इस वक्त आपकी energy में, lowest energy में आप हो, तो आप उस हिसाब से ही सोचते हो, इनसान कई बार blame करता है, भगवान नहीं है, भगवान ऐसा है, भगवान क्या करे, भगवान आपके कर्मों का हिसाब लेके बैठ इतना कुछ भी कर रही हूँ, मैं भगवान का नाम जब कर रही हूँ, जरूरी नहीं मैंने past life में सब कुछ अच्छा ही किया हूँ, past life से related कुछ bad karma अगर मैंने किया है, मुझे भोगना पड़ेगा, मैं उसके लिए ready हूँ, तो जब अच्छा मिलता है, उसके लिए ready होते है खराब मिलेगा, उसके लिए भी ready होना होगा, right, so these are the guidance, और कुछ लोग request कर रहे थे कि मैं हम angel guidance लंबी ही रखा की, जी ये, वहत सारे लोग मुझे comments में बोल रहे थे, कि मैं angel guidance लंबी रखिये, और आपकी guidance बहुत helpful होती है, हमें life में, तो इसलिए मैं angel guidance को बिलकुल आराम स बताती हूँ आज कल, और इसलिए बताती हूँ ताकि last में, ताकि अगर किसी को न देखनी हो, क्योंकि कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि मैं video बहुत लंबी हो गई, तो next action के बाद वो लोग skip कर सकते हैं, उनकी मर्जी है, so ये थी guys आज की reading, thank you so much, take care of yourself, bye-bye.